हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही फेमस डिज़र्ट की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि है phirni की रेसिपी। फ्रेंड्स, आज मैं Kolkata Style phirni बनाऊंगी, जिसे मैं सर्व करूंगी मिट्टी के बर्तन में, क्योंकि Calcutta में मिट्टी के बर्तन में ही phirni, खीर या मिष्टी दोही को सर्व की जाती है। तो चलिए Kolkata Style phirni बनाना शुरू करते हैं। phirni बनाने के लिए कच्चे चावल की ज़रूरत पड़ती है या फिर टूटा चावल आप ले सकते हैं। तो ये मैंने हाफ़ कप कच्चा चावल लिया है एक के जी दूध के लिए, और इसे आधे घंटे पहले वॉश करके पानी में सोक करने छोड़ दिया था। phirni बनाने के लिए मैंने वन लीटर फुल क्रीम दूध का यूज़ किया है। इसे मैंने कढ़ाई में निकाल लिया है और गैस की फ्लेम ऑन कर दी है। और जो कच्चा चावल मैंने सोक करने रखा था उसे मैंने ग्राइंड कर लिया, हल्का दरदरा ग्राइंड करना है और उसके बाद इसे हमें चलाते जाना है। गैस की फ्लेम मीडियम टू लो करनी है और मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे कुक करते जाना है। हाफ टेबल स्पून इलायची पाउडर डाल ली है और ये देखिए, बस इसे हमें चलाते जाना है। फ्रेंड्स, phirni को हमें कंटिन्यूअसली चलाते जाना है। अगर आप इसे थोड़ी देर के लिए भी छोड़ेंगे तो ये जम जाएगी, इसमें गांठें पड़ने लगेंगी, जिससे आपकी phirni अच्छी नहीं बनेगी, दानेदार नहीं बनेगी। तो बस इसे हमें कंटिन्यूअसली चलाते जाना है। अब इसमें मैंने तीन से चार ड्रॉप केवड़ा वाटर डाल लिया है और अब हमें कैरामल सिरप तैयार करना है। तो एक पैन में हमें एक कप चीनी ले लेना है, या आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग जितना मीठा डालना चाहते हैं phirni में उतना मीठा के लिए चीनी ले लीजिए और इसे कंटिन्यूअसली चलाते जाइए। ये देखिए, आपको कंटिन्यूअसली चलाते जाना है। आप धीरे धीरे देखेंगे कि ये मेल्ट होने लगेगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, चीनी मेल्ट होने लगा है। तो बस हमें इसे चलाते ही जाना है, रुकना बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ा ध्यान से आपको चलाना होगा। अगर आप इसे थोड़ी देर के लिए भी छोड़ेंगे तो ये चिपक जाएगा। तो ये देखिए, आप चलाते चलाते देखेंगे ये बिल्कुल पानी जैसा हो जाएगा और इसका कलर भी चेंज होने लगेगा। तो हमें इतना ही इसे करना है। फ्रेंड्स, Calcutta में जब भी खीर, phirni या फिर मिष्टी दोई बनती है तो उसमें इसी तरह से चीनी मेल्ट करके या कैरामल सिरप बना करके डाला जाता है, जिससे उसका टेस्ट और कलर दोनों ही चेंज हो जाता है। तो आप देख सकते हैं चीनी बिल्कुल ही मेल्ट हो गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हमें क्या करना है कि इसमें हाफ कप पानी डालना है और बहुत ही ध्यान से इसमें पानी डालना है। आप देख सकते हैं शुगर का कलर भी चेंज हो गया है और ये बिल्कुल सिरप बन गया है, बिल्कुल मेल्ट हो गया है। तो अब इसमें हमें हाफ कप पानी डाल लेना है। तो इस टाइम में आप बहुत ध्यान से पानी डालें, इसके छींटे हाथ पे नहीं पड़ने चाहिए और ये थोड़ा सा कड़क हो जाएगा, तो कोई टेंशन नहीं है। इस प्रोसेस में ये होता ही है, तो आप बिल्कुल भी पैनिक ना हो। गैस की फ्लेम हाई करें और इसे मेल्ट कर लें। ये बहुत ही आसानी से मेल्ट हो जाएगा और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा।
फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इस शुगर सिरप में थोड़ी सी गुठली रह गई है, तो ये भी पूरी तरह से मेल्ट हो जाएगा। बिल्कुल भी आप टेंशन ना लें, इस प्रोसेस में ये हो ही जाता है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो ये परफेक्ट शुगर सिरप बनकर तैयार हो गया है। दूसरे साइड मैंने phirni भी अच्छे से कुक कर ली है, इसकी क्वांटिटी आधी हो गई है। तो इसमें मैंने ये शुगर सिरप डाल लिया है और आप जैसे ही डालेंगे देखेंगे इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और इसके टेस्ट में भी फ़र्क आ जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बिल्कुल दानेदार रबड़ी जैसी परफेक्ट गाढ़ी phirni बनकर तैयार हुई है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल परफेक्ट है। जब आप इसे किसी बाउल में या बर्तन में निकालेंगे तो ये ठंडी होकर परफेक्ट phirni बनकर तैयार होगी। तो मैंने इसे बनाया है कोलकाता स्टाइल में, इसलिए मैंने इसे मिट्टी के बर्तन में यानी मिट्टी के बाउल में निकाला है। फ्रेंड्स, कोलकाता में phirni या खीर मिट्टी के बर्तन में ही दी जाती है, जिससे उसमें बहुत ही अच्छी सी सौंधी सी खुशबू आती है। इसके ऊपर मैंने गार्निशिंग कर ली है पोस्ते के दाने से, किशमिश से और पिस्ता से। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। मैंने इसके अंदर कोई भी ड्राई फ्रूट नहीं डाला है। बस आप इसको ऐसे भी सर्व करेंगे, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। फ्रेंड्स, तो कैसी लगी आपको ये Kolkata Style phirni की रेसिपी? मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं हम आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।